सुबह 6:45 में जब कर्नल मनप्रीत सिंह को उनके बहनोई ने फोन किया तो उन्होंने कहा, अभी हम ऑपरेशन पर हैं, शाम को सात बजे के बाद हमारी बात हो पाएगी। और उसके बाद कर्नल मनप्रीत सिंह ने फोन काट दिया। ये बात बुधवार की है। पंजाब के मोहाली के एक छोटे से गांव से आने वाले कर्नल मनप्रीत सिंह के पिता भी सेना में सेवा दे चुके हैं, उनके दादा भी सेना में सेवा दे चुके हैं और कर्नल मनप्रीत सिंह को सेना में ही बहुत बड़ा अधिकारी बनना था। बुधवार को सुबह जब उनके घर से फोन गई तो कर्नल साहब ने कहा कि शाम को बात होगी, अभी ऑपरेशन चल रहा है, लेकिन अफसोस कि वो शाम कभी आई ही नहीं। पंजाब के रहने वाले, मोहाली के रहने वाले कर्नल मनप्रीत सिंह की ये कहानी आपको रुला देगी। उनकी मां कहती है कि बेटे से जब बात करना होता था तो हम मिस कॉल मारते थे, बेटा आकर कॉल बैक करता था, लेकिन अफसोस कि अब कभी मिस कॉल नहीं मार पाएंगे। कर्नल साहब के दो बच्चे हैं, एक छह साल का बेटा, एक ढाई साल की बेटी। पत्नी शिक्षा विभाग में लेक्चरर के पद पर कार्यरत है। उनका एक छोटा भाई है, उनकी एक छोटी बहन है, मतलब कि भाई बहन में वो सबसे बड़े थे। कर्नल मन, मनप्रीत सिंह सत्रह सालों से फौज में थे। 2021 में उनको सेना मेडल देकर नवाजा गया था। उन्होंने जम्मू कश्मीर के लिए अच्छा काम किया था। कर्नल मनप्रीत सिंह के बारे में कहा जा रहा है कि वहां के युवाओं में, वहां के बुजुर्गों में उनकी बहुत अच्छी पकड़ थी। कुछ महीने पहले उन्होंने कश्मीर के लड़कों के लिए क्रिकेट टूर्नामेंट का आयोजन किया था और शायद इसीलिए वो बहुत ज्यादा प्रसिद्ध हो गए थे और शायद यही वजह थी कि वो आतंकवादियों के निशाने पर थे। कर्नल मनप्रीत सिंह मात्र चार महीने के बाद दूसरी पोस्टिंग लेने वाले थे, मतलब कि चार महीने बाद वो आराम से जिंदगी जी सकते थे, लेकिन तकदीर में कुछ और लिखा था। उनकी पत्नी को बताया नहीं गया कि उनकी जान चली गई। अब उनकी पत्नी को मालूम पड़ा है। उनके घर वालों ने उनकी पत्नी को यह कहा था कि कर्नल मनप्रीत सिंह घायल हुए हैं और उनका इलाज चल रहा है। उनकी शादी हुई थी कौर साहिब से और कौर मैडम अभी हरियाणा के शिक्षा विभाग में लेक्चरर के पद पर कार्यरत हैं। उनका, उनकी मां है जो कहती हैं कि मिस कॉल मारते थे तो बेटा कॉल बैक करता था, लेकिन अफसोस अब ना मिस कॉल जाएगा और ना उधर से कॉल बैक आएगा। कर्नल मनप्रीत सिंह के परिवार की तस्वीर देख लीजिए, ये रही तस्वीर। सत्रह साल पहले वो सेना में गए थे। उनके पिता जिस विंग में नायक के पद पर कार्यरत थे, उसी विंग में कर्नल मनप्रीत सिंह लेफ्टिनेंट बनकर गए थे। लेफ्टिनेंट से लेफ्टिनेंट कर्नल बने, उसके बाद कर्नल बने। दो साल पहले मतलब कि साल 2021 में कर्नल साहब को सेना मेडल मिला था, क्योंकि जम्मू कश्मीर में ही एक मुठभेड़ में उन्होंने कई आतंकवादियों को मार गिराया था। लेकिन अफसोस कि बुधवार का दिन उनके जीवन का आखिरी दिन था।
कर्नल साहब के भाई कहते हैं कि मैंने उनको तीन दिन पहले फोन किया था, उन्होंने मुझे एक काम दिया था, हमने बुधवार को शाम को जब उनके नंबर पे फोन किया तब उनका फोन कोई नहीं उठाया। भाई साहब आगे कहते हैं कि भैया कितने भी बिजी रहते थे, हमारे फोन का जवाब जरूर देते थे। अगर वो व्यस्त रहते थे वो फोन उठाकर कहते थे कि देखो मैं बाद में बात करूंगा, लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ कि भैया ने कभी फोन नहीं उठाया। कर्नल मनप्रीत सिंह अब इस दुनिया में नहीं रहे। उनके ससुर कहते हैं कि हमने उनकी बीवी को बहुत देर तक बताया ही नहीं कि उनके पति नहीं रहे। हमने ये कहा कि वो घायल हुए हैं, लेकिन सच सामने आना था। मोहाली की उस गांव की स्थिति एकदम नाजुक है, कोई किसी से बात नहीं कर रहा है। लोग इंतजार कर रहे हैं कर्नल मनप्रीत सिंह के पार्थिव शरीर का। खबर ये है कि शाम के पाँच छह बजे तक उनका शरीर वहां पहुंचेगा, उसके बाद उनके पैतृक गांव में ही उनका दाह संस्कार होगा। और अफसोस इस बात का है कि वो 6 साल का बेटा और वो ढाई साल की बेटी अपने पापा का बाट जोहते रहेंगे, लेकिन उसके पापा कभी लौट कर नहीं आएंगे। सत्रह साल नौकरी करने के बाद मनप्रीत सिंह को इस दुनिया से जाना लिखा था और इस देश के लिए जाना लिखा था, और शायद इसीलिए मनप्रीत सिंह सुबह अपने परिवार वालों से बात भी करते हैं, कहते हैं कि आराम से बात शाम के सात बजे के बाद होगी, लेकिन वो सात शायद अब जिंदगी में कभी नहीं बच पाएगा। मनप्रीत सिंह जैसे दो और हमारे सिपाही हैं जिनकी जान गई है। हम आशा करते हैं कि ये देश उनके साथ न्याय करेगा। हम आशा करते हैं कि जब भी उनका नाम लिया जाएगा तो अदब से लिया जाएगा। हम आशा करते हैं कि उनके परिवार को आर्थिक मदद भी दी जाएगी और हम आशा करते हैं कि ये देश उनकी कुर्बानी को कभी नहीं भूलेगा। बाकी आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत है, बहुत बहुत धन्यवाद।